श्री हरिवंश प्रणाम। आज के चिंतन में आप और मैं मिलकर आगे बढ़ें, एक बार नित्य प्रति की भांति कुछ क्षणों के लिए भगवान नाम का कीर्तन करते हुए। राधे कृष्ण राधे कृष्ण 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 राधे राधे, राधे श्याम राधे श्याम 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 राधे राधे, राधे कृष्ण राधे कृष्ण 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 राधे राधे, राधे श्याम राधे श्याम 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 राधे राधे, कृष्ण कृष्ण राधे राधे, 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 श्याम श्याम राधे राधे। श्री सद्गुरु चरणारविंदो जयति। कृपा कृपा सब कोई कहे, कृपा पात्र नहीं कोई, कृपा पात्र सोई जानिए, जो आज्ञा वर्ती होए। और सदा की भांति संत के मुख से निसृत कुछ शब्द और उन शब्दों में छिपा अगाध रहस्य, गूढ़ रहस्य। सुधर्म बोधिनीकार श्रीहित लाडली दास जी महाराज कहते हैं, कृपा कृपा सब कोई कहे, पे कृपा पात्र नहीं कोई, कृपा पात्र सोई जानिए जो आज्ञावर्ती हुए। कहते सुना ही जाता है और किंचित अनुभूति भी होती है इसकी कि भगवान साधन से नहीं मिलते, भगवान कृपा से मिलते हैं।
पर भगवान में वैषम्य का दोष नहीं है। किसी पर कृपा करें किसी पर ना करें, ऐसा नहीं समझ में आता। प्रभु के स्वरूप को देखते हुए तो ऐसा लगता है पतित से पतित, अधम से अधम जीव पर भी भगवान कृपा करते हैं, कर ही रहे हैं, ये उनका स्वभाव है। फिर ये भेद क्यों, फिर परिणाम में ये भेद क्यों? क्योंकि पात्रता में भेद है। आपके मेरे पास उस कृपा रस को संचित करने के लिए पात्रता का अभाव है। सत्संग की, सच्चिंतन की, स्मरण की, सेवा की, स्वाध्याय की, सद्भाव की, अगर मैं एक शब्द कहूं साधन की आवश्यकता है भगवान को पाने के लिए नहीं, साधन की आवश्यकता है स्वयं को भगवान की कृपा का पात्र बनाने के लिए। आ भी जाए भगवान सन्मुख, बरसा दे वो अपनी कृपा का अम्बुद, तो आपके मेरे पास पात्र कहाँ है? कहाँ ठहराएंगे हम प्रभु की कृपा का जल? कहाँ रखेंगे हम भगवत अनुग्रह रूपी उस अमूल्य निधि को? पात्रता का होना आवश्यक है। और कल जिन दो सूत्रों पर आपने मैंने चर्चा की, देवर्षि नारद बता रहे हैं इन दो सूत्रों में कि किस प्रकार से संसार में रहने पर साधन करते हुए, अपने कर्तव्य कर्म का निर्वाह करते हुए संसार से निर्लिप्त रहा जा सकता है, किस प्रकार संसार में रहने पर भी भगवत कृपा की पात्रता को अर्जित किया जा सकता है, किस प्रकार किस प्रकार इस विषमता से भरे संसार में समचित्त होकर, शांत चित्त होकर एक साधक रह सकता है और अंत में उस परम प्रेय को, उस परम श्रेय को प्राप्त कर सकता है। दो सूत्र श्री narad ji ने कहे, स्त्री धन नास्तिक वैरी चरित्रम न श्रवणीयम, अभिमान दंभादिकम त्याज्यम। काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, संसार में रहते हुए, व्यवहार में रहते हुए विकार से बचना कठिन है। इसके लिए प्रयास की भी आवश्यकता है, इसके लिए पुरुषार्थ की भी आवश्यकता है, और मैं कहूँ इसके लिए प्रार्थना की भी आवश्यकता है। परिश्रम करना पड़ेगा इसके लिए। कहने का तात्पर्य ये है कि ये सीधे सीधे से नहीं हो जाएगा, ये बस आप चाहें और हो जाए ऐसा नहीं होगा। इसके लिए साधन करना पड़ेगा। और कैसा साधन? सतत साधन। हमारे श्री सेवक जी महाराज कह रहे हैं, ऐसी भक्ति करे बहुकाल, दीर्घकालिक साधना के पश्चात फिर जीवन में कुछ प्रत्यक्ष परिणाम दृष्टिगोचर होगा। क्योंकि संसार में रहते हुए, व्यवहार के बिल्कुल मध्य रहते हुए, ये बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे काजल की कोठरी से उजला वस्त्र पहनकर कोई निकले और काजल की वो जो काली माँ है वो आपको स्पर्श ना करे, ये बिल्कुल इतना ही कठिन है। प्रेम पंथ ऐसो कठिन सब कोई निभत नाई, यही कठिनाई है। अरे जो लोग संसार को छोड़कर त्याग वैराग ओढ़ कर कहीं एकांत वन में जाकर साधन करते हैं, संसार का विचार और विकार तो वहां उन्हें भी त्रस्त करता है। तो फिर जो व्यक्ति बिल्कुल संसार के मध्य में रह रहा है, जिसे जिसे दिन रात व्यवहार करना है, जिसे व्यापार करना है और और जिसे आत्मकल्याण का विचार भी करना है, वो क्या करे? उसी के लिए उसी के लिए श्री narad ji ने ये कल के दो सूत्र कहे। और मैंने कल आपसे निवेदन किया था, इन दो सूत्रों के माध्यम से narad ji कहना क्या चाह रहे हैं? संयम, नियंत्रण, इसकी आवश्यकता पड़ेगी साधक को जीवन में। और संयम और नियंत्रण आ सकता है जीवन में धर्म पालन के द्वारा। और धर्म क्या है? शास्त्र की और गुरुजनों की आज्ञा में रहकर कर्म करना ही धर्म है। अगर मैं धर्म की एक सीधी सटीक सी परिभाषा दे दूं तो शास्त्र और गुरुजनों की आज्ञा में रहकर कर्म करते रहना ही धर्म है। करते चले जाइए, फल प्रभु के चरणों में समर्पित हो। और फल ही क्यों, मैं तो कहता हूं कर्म ही प्रभु के चरणों में समर्पित हो, ताकि फल बुद्धि ही उत्पन्न ना हो, फल बुद्धि ही उत्पन्न ना हो। सबसे स्वस्थ जीवन शैली तो यही है। और ये सबसे स्वस्थ क्यों है? इस भाव में प्रसन्नता क्यों है? इस भाव में निर्द्वंदता क्यों है? narad ji ने कहा निर्द्वंदो भवति, या कर्म फलम त्यजति कर्माणि संन्यस्यति निर्द्वंदो भवति। जो ऐसा करता है वो निर्भार हो जाता है, निर्द्वंद हो जाता है। ऐसा क्यों? मैंने मैं क्यों इसे सबसे स्वस्थ जीवन शैली कह रहा हूं? क्योंकि ये सत्य है, सत्य है। ना मैंने कुछ है किया और ना कुछ करने योग, जो कुछ किया सो आपने, प्रभु आप ही करने योग्य। एक ही तो शक्ति है, वासुदेव सर्वम, भगवान कहते हैं। हाँ, इसे जानने वाला कोई विरला है, स महात्मा सुदुर्लभा, लेकिन इस अस्तित्व का एकमात्र सत्य यह है कि कण कण का प्राण तत्व वो है, वो एक, एको हम द्वितीय नास्ति, एको हम और एकम सद्विप्रा बहुधा वदंती। अनेक अनेक रूपों में वो प्रकट होता आया है, होता रहेगा। अनेक अनेक रूपों में वो अभिव्यक्त होता आया है, होता रहेगा, लेकिन वो है एक, एक। आपके मेरे माध्यम से जो हो रहा है, ये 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 सारा अस्तित्व प्राणवंत है जिसकी सत्ता से, वो एक है, एक सत्ता, एको हम द्वितीयो नास्ति, दूसरा कोई है नहीं, दूसरो न कोई, दूसरो न कोई। तो इस इसे इस, इसे सत्य स्वीकार कर लेना, सत्य को स्वीकार करने से बल मिलता है। यहां मैं एक सूत्र आपको निवेदन करना चाहूं, सत्य को स्वीकार करने से बल मिलता है, सत्य को स्वीकार करने से शक्ति की अभिवृद्धि होती है, सत्य को स्वीकार करने से आत्मबल बढ़ता है, आत्मविश्वास बढ़ता है। सत्य को स्वीकार करने से, सत्य को स्वीकार करने से मुझे लगता है ये कठिन पथ सुगम हो जाता है, केवल सत्य की स्वीकृति से। और सत्य यही है, करण करावण हार आप, ज्ञान ध्यान किछ करम ना जाना, सार ना जाना तेरी। सब तो वड्डा सतगुरु नानक, जिस कल राखी मेरी, जिस कल राखी मेरी। सत्य यही है ना, मैंने कुछ है किया ना कुछ करने जोग, जो कुछ किया सो आपने, प्रभु आप ही करने योग। तो जो आ, कर्म फल का त्याग करता है, कर्म को प्रभु के चरणों में समर्पित करता है, वो निर्द्वंद हो जाता है, निर्भार हो जाता है। तो ये जो दो सूत्र narad ji ने बताए कि स्त्री धन नास्तिक वैरी चरित्रम न श्रवणीयम, अभिमान दंभादिकम त्याज्यम, अर्थात नियंत्रण। ये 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 केवल इसलिए कहा गया है कि मर्यादा की रेखा का अतिक्रमण न हो जाए साधक से, कुछ अमर्यादित न कर बैठे साधक, जिससे जिससे पतन का संशय उपस्थित हो जाए, जिससे पतन का भय उपस्थित हो जाए। क्योंकि भाई ये भी एक सत्य है कि जन्म जन्मांतर की भटकन के बाद कहीं जीव को सुध आती है। भगवान कहते हैं गीता में, अपने श्रीमुख से कहते हैं, मनुष्याणाम सहस्रेषु कश्चिद् यतति सिद्धयः यततामपि सिद्धानां कश्चिन् मां वेत्ति तत्त्वतः। बहुत जन्म बिछड़े थे माधो। बड़े जन्मों की भटकन के बाद कहीं जीव को सुध आती है, कहीं सतपथ दिखाई पड़ता है, कहीं उस पर चलने की प्रेरणा प्राप्त होती है। अमूल्य अवसर है ये, ये अमूल्य अवसर है, बड़े अथक परिश्रम के पश्चात प्राप्त हुआ है। यूं ही ना हाथ से चला जाए, छोटी सी भूल से कहीं बहुत बड़ी हानि ना हो जाए। ये आ, मैं एक बात और कहूं, ये आपको मुझे डराने के लिए नहीं कहा गया है, ये आपको मुझे सावधान करने के लिए कहा गया है। कैसा हो संसार के मध्य रहने वाले साधक का जीवन? narad ji कह रहे हैं काम ना आए, वासना ना बढ़े, इसके लिए स्त्री चरित्र ना श्रवण किया जाए, और जो आ, माताएं साधन करती हैं वो किसी परपुरुष का चिंतन ना करें, धन और धनी का चरित्र ना श्रवण किया जाए, उससे लोभ बढ़ेगा। नास्तिक का चरित्र श्रवण करने से और अंतर में क्षोभ होगा, मोहांधकार और प्रगाढ़ हो जाएगा। वैरी का चरित्र श्रवण करने से क्रोध उत्पन्न होगा, और अभिमान तो जन्म जन्म से लगा है आपके मेरे साथ। यही आ, मैं ही तो है जिसने प्रभु से आज तक विमुख बनाकर रखा है। जब मैं था तब हरि नहीं, और जब तक मैं हूं तब तक हरि नहीं होंगे, और जब हरि होंगे तब मैं नहीं होऊंगा। मैं ही तो है। सुधर्म बोधिनी कार है, कहते तीन हाथ की भीत तन हरि दर्शन में आड़।
ये ये जो अहम है बस केवल इसी की तो आड़ है, इसी की तो ओट है, यही तो भगवत विमुखता का कारण है। तो नारद जी कह रहे हैं कि अभिमान दंभादिकम त्याज्यम, ये भी त्याज्य है। अभिमान एक बात है, दंभ दूसरी बात है। दंभ के लिए कल मैंने बड़े विस्तार से आपको बताया था, साधक को दंभ हो सकता है, साधन का अभिमान ना हो जाए, जो स्थिति आपने मैंने प्राप्त नहीं की है कहीं उसका प्रदर्शन आरंभ ना हो जाए, अनावश्यक अपनी भाव भावना के प्रस्तुतिकरण की आवश्यकता नहीं होती साधक को। किस प्रकार साधक छिपा दुरा कर अपनी भाव रूपी संपत्ति रखे, कहीं कुछ ऐसा संकेत श्री narad ji ने किया है। तो अगले दो सूत्रों की चर्चा आज हम करेंगे। आगे बढ़े, एक बार फिर से परम पवित्र श्री नारायण नाम का उच्चारण करते हैं। श्रीमन्नारायण नारायण श्रीमन्नारायण नारायण नारायण भजमन नारायण नारायण भजमन नारायण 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 श्रीमन्नारायण नारायण नारायण भजमन नारायण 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 लक्ष्मी नारायण नारायण श्रीमन्नारायण नारायण नारायण भजमन नारायण नारायण भजमन नारायण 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 हरि नारायण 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 नर नारायण नारायण नारायण। तो आज के सूत्र में पैंसठवें सूत्र में narad ji कह रहे हैं, तदर्पिताखिलाचारः सन काम क्रोधाभिमानादिकम तस्मिन्नेव करणीयम। तदर्पिताखिलाचारः, इससे पूर्व के सूत्र में ये कहा था कि लौकिक वैदिक समस्त कर्मों को भगवान के चरणों में समर्पित करके अपना भी समर्पण प्रभु के चरणों में कर दे। तो जब narad ji ने कहा स्त्रीधन नास्तिक वैरी चरित्रम न श्रवणीयम अभिमान दंभादिकम त्याज्यम, अर्थात इससे काम क्रोध लोभ मोह अहंकार मद मात्सर्य आदि की अभिवृद्धि होती है जो साधक के लिए हानिकारक है। तो किसी ने प्रश्न किया कि इस द्वंद्व रूपी संसार में रहते हुए, इस संसार के मध्य रहते हुए बड़ा कठिन है, और कठिन ही नहीं असंभव है जब तक जीव, जब तक जीव इस पंचभूत के देह में आबद्ध है, जब तक ये माया काल जनित प्रपंच इसका स्पर्श है, तब तक पंच विकारों से मुक्त हो पाना संभव नहीं। बड़े बड़े ऋषि मुनि हजारों साल तप करने के बाद भी कहीं क्रोध रहता है, कहीं फिर से कामना का उदय हो जाता है। तो किसी के मन में संशय हुआ कि प्रभु आप ऐसी बात कह रहे हैं, पर यह संभव कहाँ है, कहाँ जीव से यह संभव हो पाता है? तब narad ji कह रहे हैं कि हाँ भाई बात तो ठीक है, संभव नहीं हो पाता है, फिर क्या उपाय, फिर क्या उपाय है इसका? तो narad ji कह रहे हैं हाँ एक उपाय है, तदर्पिता खिलाचार, अपना प्रत्येक आचार विचार व्यवहार और विकार भी प्रभु के चरणों में समर्पित कर दे। कैसे? सन काम क्रोधाभिमानादिकम तस्मिन्नेव करणीयम। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, कल मैंने कहा था ये पंच विकार ही मन है। जब तक आप और मैं इस माया काल में बंधे हैं, इसके इस प्रपंच का स्पर्श आपको मुझे है, तब तक मन क्या है? पंच विकार हैं, पंच विकार ही मन है। और जैसे ही मन प्रभु की ओर देखने लगता है, फिर उसके बाद की बात तो श्री गोस्वामी जी कहते हैं जानत तुम्हें तुम्हें हो जाए, फिर तो मन रहता नहीं, फिर तो मन मिल जाता है, मन लग जाता है प्रभु में। तो अब narad ji कह रहे हैं कि भाई उपाय क्या है कि काम, क्रोध, अभिमान आदि इन विकारों से यदि मुक्ति संभव नहीं है इस संसार के इस व्यवहार के मध्य में रहते, फिर किया ये जाए, क्योंकि संकल्पबद्ध हो चुका है साधक कि मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है सो तोर। श्री गोस्वामी जी कहते हैं श्री रघुनाथ जी से, ओ मम हृदय भवन प्रभु तोरा, यहाँ आए बसे बहु चोरा। व्याकुल हो जाते हैं श्री गोस्वामी जी, श्री रघुनाथ जी से जाकर कहते प्रभु ये हृदय आपका मंदिर है, मैं संकल्प कर चुका हूं कि मेरे मन मंदिर के देवता आप हैं, ये हृदय रूपी भवन मैंने आपका मंदिर बनाने के लिए, आपका मंदिर बनाने के लिए रख छोड़ा है, पर क्या करूं, यहां आए बसे बहु चोरा, यहां ये पंच चोर आकर बस गए हैं जो सतत मेरी हानि करा रहे हैं, प्रभु कृपा करिए। भगवान गोस्वामी जी से पूछते हैं कि अगर ये हृदय भवन हमारा है, तुम इसे हमें दे चुके हो, फिर इसकी चिंता क्यों करते हो? तो गोस्वामी जी बड़ा भावपूर्ण उत्तर देते हैं अंत में, चिंता मोहि नाथ अपारा, अपजस नहीं होए तुम्हारा। क्योंकि प्रभु इन पंच विकारों के वशीभूत होकर मुझसे कहीं कोई ऐसी क्रिया न बन जाए जिससे प्रभु मैं आपसे विमुख हो जाऊं, और यदि ऐसा होता है तो फिर दीनानाथ अनाथ का भला भया संजोग, जो अब तारोगे नहीं, मेरी हंसी करेंगे लोग। प्रभु, सारा संसार मुझे, मुझे आपके नाम से जानता है, सारा संसार जानता है कि मैं आपका हूं। अब यदि मुझसे कुछ, आ, कुछ अनुचित होता है, अब यदि मुझसे कोई भूल या कोई अपराध होता है, तो प्रभु मेरी हंसी नहीं, आपकी हंसी होगी, आपकी हंसी होगी। जो अब तारोगे नहीं, मेरी हंसी करेंगे लोग। गोस्वामी जी कह रहे हैं प्रभु मैं तो जन्म जन्मांतर से इनके अधीन रहा आया हूं। दुख की बात तो यह है कि मेरी इनसे ऐसी मित्रता हो गई है कि मुझे अपने शत्रु ही अपने मित्र लगने लगे हैं। मुझे अपनी चिंता नहीं है प्रभु। चिंता मोहि नाथ अपारा, अपजस नहीं होए तुम्हारा। हे नाथ, आपका अपयश होगा यदि मैं, मैं अपने, अपने पथ से च्युत होता हूं, यदि मैं पथ भ्रष्ट होता हूं तो प्रभु मेरा नहीं आपका अपयश होगा, आपकी हंसी करेगा ये संसार। इसीलिए त्राहि माम राघवम रक्ष माम राघवम, त्राहि माम राघवम रक्ष माम राघवम। इसलिए नाथ अब आपको मुझ पर कृपा करनी होगी, अब चला हूं तो पहुंचाना आपका कर्तव्य है। तो आ, कहने का तात्पर्य यहां पर यह है कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, इन पंच विकारों से इस पंचभूत के देह में रहते हुए सर्वथा मुक्त हो पाना संभव नहीं है। फिर किया क्या जाए? फिर किया ये जाए कि भैया जो है वो प्रभु के चरणों में निवेदन कर दिया जाए। यदि कामना जगे मन में, संसार के सुख को प्राप्त करने की वासना बढ़े, यदि ऐसी स्थिति साधक के जीवन में आए तो क्या करे? प्रभु के रूप का ध्यान करे। देखो, संसार में उसी वस्तु को प्राप्त करने की कामना होती है जिसमें आपकी श्रेष्ठ बुद्धि हो। जिस वस्तु को आप श्रेष्ठ समझते हैं, जो वस्तु बढ़िया लगती है, उसी को प्राप्त करने की इच्छा होती है। कोई भी ऐसा नहीं है जो घटिया वस्तु पाना चाहे, जो जो शूद्र या त्याज्य वस्तु के पीछे भागे। श्रेष्ठ वस्तु ही तो प्राप्त करने की इच्छा होती है ना। प्रभु का नाम स्मरण करोगे, प्रभु के रूप का ध्यान करोगे, प्रभु के श्री विग्रह का दर्शन करोगे, प्रभु की कथा सुनोगे, तो क्या होगा, क्या होगा इससे? धीरे धीरे भगवान में, भगवत स्वरूप में, भगवत भाव में आपकी श्रेष्ठ बुद्धि होगी। क्यों मन नहीं करता भजन करने का? यही तो कारण है, क्योंकि आपकी मेरी संसार में महत्व बुद्धि है। आप और मैं संसार को बड़ा महनीय समझते हैं, बड़ी महिमा है आपके मेरे भाव में, आपकी मेरी मन बुद्धि में संसार की, और ये भरा पड़ा है आपके मेरे भीतर कई जन्मों से।
जब तक प्रभु में श्रेष्ठ बुद्धि नहीं हो, जब तक प्रभु के स्वरूप और स्वभाव का बोध नहीं हो। इसीलिए भगवान ने कहा प्रथम भक्ति संतन करि संगा, इससे होगा क्या? दूजी रति मम कथा प्रसंगा। मेरे मेरे गुणानुवाद में अनुरक्ति हो जाएगी, प्रीति हो जाएगी, श्रेष्ठ बुद्धि होगी, महत्व बुद्धि होगी, महिमा समझ में आएगी प्रभु के स्वरूप की, प्रभु के स्वभाव की, इस मानव जीवन की महिमा आपको समझ में आएगी। आपके मेरे लिए क्या है जीवन? खाना पीना सोवना और न कोई चीत। संत के लिए क्या है जीवन? साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, पाए न जिहि परलोक संवारा। और मुझे लग रहा है कि कहीं ये इस सूत्र को कहकर narad ji कहीं आ, कहीं सत्य से भी आपका मेरा परिचय करा रहे हैं, साधक का परिचय करा रहे हैं कि भैया तैयार रहना, जब तक शरीर रहेगा तब तक ये त्रिगुण रूपी जल पर ये मन रूपी पंछी भ्रमर करता रहेगा, तब तक ये पंच विकार त्रस्त करते रहेंगे, तब तक अंत तक लड़ना पड़ेगा, पर घबराना नहीं। हमारे साथ हैं जब आप तो किस बात की चिंता। भगवान का भक्त माया के सर पर पैर रखकर प्रभु के धाम को जाता है। जिसके सिर ऊपर तू स्वामी, सो दुख कैसा पावे, बोल ना जाने माया मद माता, मन ना चित ना लावे। सतत ध्यान करिए भगवान के रूप का, प्रभु को प्राप्त करने की कामना जगे। कामना तो है भीतर, संसार को प्राप्त करने की है, उसका रूपांतरण करना है। अपने मन को सुनाइए प्रभु की महिमा, सुनाइए प्रभु के स्वरूप की, स्वरूप की महिमा बताइए अपने मन को प्रभु के स्वरूप का चमत्कार कैसा है, कैसे सत्यचित्त आनंदमय भगवान का रूप है, कैसे सुंदर चरण कमल है, कैसे सुंदर हस्त कमल है, कैसे सुंदर नेत्र कमल है, कै, कैसी सुंदर अधरों पर वंशी विराजमान है, नख से लेकर शिख तक कैसा सुंदर श्रृंगार है। बार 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 बताइए अपने मन को। जिस दिन जिस क्षण प्रभु के स्वरूप के प्रति महिमा बुद्धि जागृत हो जाएगी, जिस समय भगवान के रूप के प्रति श्रेष्ठ बुद्धि होगी, आप देखेंगे तत्काल छूट जाएगा संसार और मन दौड़ने लगेगा प्रभु को प्राप्त करने के पीछे। काम जगे तो प्रभु के रूप का ध्यान करिए, क्रोध आए तो दर्पण के सामने खड़े होकर स्वयं पर क्रोध करिए, स्वयं पर क्रोध करिए, इतने जन्म हो गए, अरे अरे मूढ़ मन, अब तक तूने प्रभु को प्राप्त करने का साधन नहीं किया, अगर अब नहीं तो फिर कब करेगा? क्रोध करना हो तो दर्पण के सन्मुख खड़े हो जाइए, स्वयं पर क्रोध करिए। लोभ मन में जगे तो बताइए अपने मन को, बताइए अपने मन को, तन जो बन उड़ जाएगो जैसे उड़त कपूर, नारायण गोपाल भज क्यों चाटे जग धूर। संसार के धन को, संसार की वस्तु को प्राप्त करने का लोभ जगे तो संतों की वाणी का आधार लेकर उद्बोधन दीजिए अपने मन को। बताइए, बताइए, कबीर साहब के शब्द सुनाइए अपने मन को। रे रे मन सो धन संचिए जो आगे को जाए, खर्चे ना खूटे को चोर ना लूटे, दिन दिन बढ़त सवायो, पायो जी मैं तो नाम रतन धन पायो। लोभ रहे, रहने दीजिए, अपने अपने मन में पड़े लोभ से कहिए कि हम मैं तुझे रखने को तैयार हूं। पर लोभ हो किसका? सुमिरन का लोभ हो, सेवा का लोभ हो, प्रभु से प्रभु से मिलन की लालसा हो, प्रभु को देखने का लोभ हो, लालच हो बार बार प्रभु के दर्शन करने का, बार बार जिह्वा से प्रभु का नाम लेने का लोभ हो, प्रभु के निकट बैठने का। तो लोभ जगे, लोभ जगे तो अपने मन को इस प्रकार उद्बोधन दीजिए। और जब मोह जगे तब क्या करें? महामोह तम पुंज जासु बचन रवि करहि निकर। अपने गुरु के शब्दों का स्मरण करिए, गुरुदेव की वाणी का स्मरण करिए, आचार्य की, संतों की, रसिकों की वाणी का आश्रय लीजिए, आधार लीजिए। मैं कई बार कहता हूं ना कि जिंदगी में थोड़ा ताल्लुक फकीरों से भी रखिए। ये वो हकीम हैं जो लफ्जों से इलाज करते हैं। जो अंबुज के पात में पात पात में पात, और त्यों संतन की बात में बात बात में बात। और मेरी तो बड़ी निष्ठा है श्री गोस्वामी जी के मुख से निसृत इस सूत्र सिद्धांत में, वंदऊं गुरुपद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि, महामोह तम पुंज जासु वचन रवि करहि निकर। जो जो गुरु का शब्द है वो दूर करता है मोह रूपी अंधकार। प्रकाश है ना, गुरु के शब्दों में प्रकाश है, सत्य का प्रकाश। वो सत्य का प्रकाश और अंतर का मोहांधकार दूर करता है। जब जब अभिमान जगे, जब अभिमान जगे तो जाइए गुरु के द्वार पर, जाइए प्रभु के द्वार पर, रगड़िए अपना मस्तक उस चौखट पर रगड़िए अपना मस्तक उस चौखट पर। और अभिमान को दूर करने का सबसे श्रेष्ठ साधन है सेवा। हथ बन करा मैं तेरी बंदगी सारी जिंदगी मेरे सतगुरु प्यारे, मैं ता बस हुन जी रहियां एक तेरे सहारे। और ये सब साधन ना हो पाए तो काम लगा दीजिए प्रभु में। मैंने कहा काम जगे तो प्रभु को प्राप्त करने की कामना हो, लोभ हो तो फिर भगवान नाम जपने का लोभ हो, अधिकाधिक सेवा का लोभ हो, बार बार प्रभु के दर्शन का लोभ हो, मोह जगे, मोह जगे तो फिर गुरुदेव की वाणी का चिंतन करिए, स्मरण करिए, मनन करिए। और अभिमान दूर करना हो तो सेवा करिए, और यदि अभिमान रखना ही चाहते हो तो फिर ये अभिमान रहे, हस अभिमान जाई जन भोरे, मैं सेवक रघुपति पति मोरे। कहने का तात्पर्य यही है गोस्वामी जी का कि अभिमान जगे तो अभिमान रूपी इस इस कलुष को दूर करने की विधि है सेवा रूपी जल। सेवा रूपी धारा में एक बार गोता लगा लीजिए, दूर हो जाएगा अभिमान। जी हाँ, अभिमान दूर होता है आ, संतों की, भगवत भक्तों की आ, सेवा करने से, संत भगवंत की सेवा करने से देहाभिमान दूर होता है, इसमें कोई संशय नहीं है। तो इस प्रकार narad ji कह रहे हैं, तदर्पिता खिलाचार सन काम क्रोधाभिमानादिकम तस्मिन्नेव करणीयम। किसी ने कहा भाई इन काम क्रोध लोभ मोह अहंकार से मुक्त हो पाना संभव नहीं, तो narad ji ने कहा कि भाई फिर इसको इसको एक युक्ति से कहीं ले जाते हैं प्रभु के निकट, कहीं प्रभु के चरणों में लगा देते हैं, कहीं कहीं भाव भक्ति का आश्रय लेकर इन्हें भी निवेदन करके, इन्हें भी निवेदन करके हम पूर्ण रूपेण निर्भर हो जाते हैं, कृतार्थ हो जाते हैं। अगले सूत्र में narad ji कह रहे हैं, छियासठवें सूत्र में, त्रिरूप भंग पूर्वकम नित्य दास्य नित्यकांता भजनात्मकम वा प्रेम एव कार्यम प्रेम एव कार्यमिति। सूत्र बड़ा लंबा है पर आ, बड़ा मधुर सा, बड़ा मधुर सा संदेश दे रहा है। narad ji कह रहे त्रिरूप भंग पूर्वकम। यहां मान लो narad ji कृपा करके ये बता रहे हैं कि भाई हमने आपको भांति भांति की बात बता दी, पर अगर हमारी मानो, इस सूत्र के माध्यम से श्री narad ji ये कहने का प्रयास कर रहे हैं, अगर हमारी मानो तो फिर कैसी भक्ति हो, कैसी भावना हो। त्रिरूप भंग पूर्वकम, त्रिरूप भंग पूर्वकम अर्थात आपको स्मरण हो तो पूर्व के एक सूत्र में narad ji ने कहा था गौणी त्रिधा भेदा, तीन प्रकार की भक्ति बताई थी गौणी भक्ति, एक सात, सात्विकी, एक राजसी और एक तामसी। narad ji कह रहे हैं इन तीनों को एक तरफ रख के अर्थात आपकी मेरी भावना में न तो न तो संसार को प्राप्त करने की इच्छा हो, न स्वर्गादिक सुखों को प्राप्त करने की इच्छा हो, और, और तो और प्रभु से, प्रभु से मोक्ष या मुक्ति प्राप्त करने की कामना भी ना हो, केवल एक इच्छा हो, धर्म ना अर्थ ना काम रुचि, गति रचहूँ निर्वाण, जन्म जन्म रति राम पद, यह वरदान न आन। मेरे श्री महाप्रभु भी यही कहते हैं, यत्र यत्र मम जन्म कर्म भिर नारकेथ परमे पदे थवा, राधिकारति निकुंज मंडली तत्र तत्र हृदय में विराजता। जैसे गोस्वामी जी ने कहा ना, जेहि जोनि जन्मौ कर्म बस तहाँ राम पद अनुराग हूँ। नाथ जंगल में रख लो या घर में, बस रखना अपनी नजर में, आपकी स्मृति बनी रहे, आपके चारों चरणों का स्मरण बना रहे, एक क्षण के लिए भी जिह्वा से आपका नाम न छूटे, हृदय से आपके चरण कमल दूर न हो जाए, आपकी स्मृति बनी रहे, आपकी स्मृति बनी रहे। आप देखिए, जो भी उत्तम भक्त हैं, जिन्होंने अपने जीवन में उत्तमा भक्ति प्राप्त की है, उन सब का एक मत मिलेगा आपको। उस, आ, उस स्थान पर पहुंचकर आपको सब बुद्धजन एक ही बात भिन्न भिन्न शब्दों में कहते हुए दिखाई पड़ेंगे। जाही न चाही कबहू कछु, तुम संग सहज सने, तुम संग सहज सने। हमारे ध्रुवदास जी बड़ी प्यारी बात कहते हैं, बसोर नैनन में दिन रैन, न सो मन के जिते आही विकारा, जाचत बात दिन रैन यही ध्रुव, देहु प्रिय रस प्रेम की धारा, बिसरी हो न बिसारी हो यही दान मुह देहु, हित हरिवंश के लाड़िले मुहि अपनी करिले। तो त्रिरूप भंग पूर्वकम, दो प्रकार की भक्ति narad ji ने पूर्व के सूत्रों में बताई, समझाई। एक उत्तमा भक्ति है, मुख्या भक्ति, और एक गौणी भक्ति। गौणी भक्ति के तीन भेद हैं, तामसी है, राजसी है, सात्विक है। narad ji कह रहे गौणी भक्ति एक और करके प्रयास तो यही करना चाहिए भाई, करना तो यही चाहिए। narad ji कह रहे हैं नित्य दास्य नित्य कांता भजनात्मकम वा प्रेम एव कार्यम प्रेम एव कार्यमिति। भाई करने योग्य तो प्रेम ही है, प्राप्त करने योग्य तो प्रेम ही है। ये मनुष्य जीवन पाकर यदि कुछ प्राप्त करना है तो फिर सर्वश्रेष्ठ प्राप्त करना चाहिए और प्रेम से श्रेष्ठ कुछ नहीं। हमारे श्री ध्रुवदास जी सिद्धांत विचार में कहते हैं कि जब जब सतत स-, सर्वदा सर्वकाल सर्वतो भावेन केवल अपने इष्ट आराध्य के सुख का चिंतक हो, फिर याते परे ना और कोई भजन और याते परे ना और कोई सुख। त्रिरूप भंग पूर्वकम, सात्विकी राजसिकी तामसिकी, इन तीनों भावनाओं को एक ओर रखते हुए narad ji कह रहे भैया हमारी मानो तो नित्य दास्य नित्य कांता भजनात्मकम, ये दो भाव मुख्य narad ji कह रहे। एक तो नित्य दास्य, प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रे दासा, ऐसी भक्ति करे रे दासा। और दूसरा नित्य कांता, मैं प्रभु का सेवक भी हूं, प्रभु मेरे स्वामी भी हैं और मेरे प्रियतम प्राण आधार भी हैं। मेरे प्रभु प्रीतम प्राण आधारा, सुन सुन जीवा नाम तुम्हारा, सुन सुन जीवा नाम तुम्हारा, सुन सुन जीवा नाम तुम्हारा। प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रहे दासा। और प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, जैसे चितवत चंद्र चकोरा, जैसे चितवत चंद्र चकोरा। ये आंख मेरी लाडले रारावरी हेरत रहे, ये मेरी अखियां चात की रसघन तुम्हें टेरत रहे। मुख चंद्र की ये चांदनी ही ये कुंज में छाई रहे, छविपान मत चकोर अखियां देख बौराई रहे। सतत हृदय में प्रीतम की सेवा की लालसा, प्रियतम के, प्रियतम के चारों चरणों के कैंकर्य की इच्छा, भावना और एक आशा, एक आस, एक विश्वास, एक भरोसा, एक बल। हम तुम्हारे लिए, तुम हमारे लिए, हम तुम्हारे लिए, तुम हमारे लिए। जो सच्चा स्वामी है, जो सच्चा भरतार है, उसी के चरणों की सेवा और उसी को प्राप्त करने की, उसी को प्राप्त करने की लालसा। और कई बार मैंने तो आपसे निवेदन किया कि प्रतीक्षा उत्कट पुरुषार्थ है।
आवन की मन भावन की, कोई कहियो रे हरियावन की। मुझे नहीं लगता इससे सुंदर रंग कोई और भरा जा सकता है एक भक्त के जीवन में। हृदय में, हृदय में अपने स्वामी की सेवा की अभिलाषा लिए ये नेत्र, मन, प्राण सतत प्रियतम की प्रतीक्षा करते हों। narad ji कह रहे हैं वा प्रेम एव कार्यम प्रेम एव कार्यमिति। भैया करने योग्य तो प्रेम ही है, प्रेम ही है, प्रेम ही है, यही करना चाहिए। चिंतन करिएगा। श्री हरिवंश प्रणाम।